हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा कक्षा नवी का ग्रामर का टॉपिक है चित्र लेखन। आपको इस सब्जेक्ट से समझ में आ रहा होगा चित्र लेखन क्या होता है। तो बहुत ही अच्छा टॉपिक है और इसमें मार्क्स भी बहुत इजीली आ जाते हैं अगर हम इस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे। तो सबसे पहले इसके बारे में पढ़ेंगे ये होता क्या है और इसमें क्या करना होता है। तो हिंदी साहित्य की दो प्रमुख विधाएं हैं, पद्य विद्या जिसे हम पोइट्री सेक्शन बोलते हैं और गद्य विद्या जिसमें हम लिटरेचर या कोई पैराग्राफ होता है। गद्य शैली में अपने मन के भाव विचार व्यक्त करने की अलग-अलग विधाओं में एक है चित्र वर्णन। मानव द्वारा अपने भाव विचार की अभिव्यक्ति के लिए अपनाई गई विधाओं में ये प्राचीनतम विधाओं में से एक है। आदि मानव गुफा आदि की दीवार पर चित्र बनाकर ऐसा किया करते थे कि अपने मन के भावों को वो चित्र के द्वारा प्रकट करते थे। तो किसी चित्र को देखकर हमारे मन में अनेक भाव उठते हैं। हम इस चित्र से जुड़ी नाना प्रकार की कल्पनाएं भी करते हैं। इसी कल्पना शक्ति और अभिव्यक्ति कौशल को बढ़ावा देने और जांचने परखने के लिए अपने पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। एक ही चित्र को देखकर अलग-अलग छात्रों के मन में अलग-अलग भावनाएं प्रकट होती हैं और उनकी अभिव्यक्ति में भी थोड़ा-थोड़ा अंतर हमें नजर आता है, पर उनका मूल भाव समान होता है। किसी चित्र को देखकर उसका लिखित वर्णन करना थोड़ा अलग है और एक ये कला में आता है। इसमें छात्र अपने ज्ञान, बुद्धि कौशल और भाषा कौशल का प्रभाव विभिन्न कोणों से चित्र की परख करके करते हैं और उससे शब्द बंद करते हैं, यानी लाइन बनाते हैं, वाक्य में पिरोते हैं। इस लेखन में कल्पनाशीलता का रंग भरकर इसे और भी आकर्षक बनाया जाता है कि कोई चित्र है तो हम उसकी इमेजिनेशन कि इसमें क्या हो रहा है, हमें क्या दिख रहा है, तो अपने भावों में अपने लिखित उसमें बताना कि इसमें क्या चल रहा है, अभिव्यक्ति करना। ठीक है, चित्र वर्णन करते हैं हमें क्या-क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे प्लस पॉइंट है कि चित्र को दो तीन बार ध्यान से हमें देखना चाहिए कि उसमें क्या दिखाया जा रहा है। चित्र के मूल भाव को समझने का प्रयास करना चाहिए। ठीक है, चित्र में समाहित कथ्य का प्रारूप तैयार करना कि इसके बारे में मुझे क्या-क्या लिखना है। लिखने से पूर्व विचारों को चित्र के अनुसार क्रमबद्ध भी कर लेना चाहिए। वाक्य छोटे होने चाहिए, सरल होने चाहिए और विषयानुकूल यानी टॉपिक से संबंधित होने चाहिए। भाषा स्पष्ट, सरल, रोचक और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। चित्र वर्णन मुख्य रूप से वर्तमान काल में करना चाहिए, यानी प्रेजेंट में। ठीक है, कर रहा था नहीं, कर रहा है शब्दों का यूज होना चाहिए। तो कुछ उदाहरण हैं जो हमें देखने हैं। जैसे हमारे सामने चित्र है, इसमें हमें कोई मुनि कुछ रचना लिखते हुए दिखाई दे रहे हैं और पास में झोपड़ी है, पेड़ पौधे हैं, बुक रखी हुई है, लेखनी से लिख रहे हैं और हिरण घास चढ़ रही है। इस तरह से हमें ये दिख रहा है, पंछी उड़ रहे हैं।
ठीक है, ये एक जंगल का वातावरण है, हमें दिख रहा है कि वो जंगल के बीचों बीच इस चीज को लिख रहे हैं। तो इन्हीं चीजों को देख करके हमें क्रमबद्ध इसको शब्दों में, वाक्य में पिरोना है। तो यह चित्र भक्तिकाल प्रसिद्ध कवि तुलसीदास का है। इन्होंने अपने अमर ग्रंथ रामचरितमानस के अलावा और भी कई ग्रंथों की रचना की है। हमने ये माना है कि ये क्या है, तुलसीदास जी हैं। इनकी रचना का मूल विषय भगवान राम की पावन लीला का गायन है। अवधी भाषा में रचित इस ग्रंथ में दोहाए, चौपाई, सोराठा आदि छंदों का प्रयोग किया गया है। तुलसीकृत दोहे और चौपाइयां लोगों की जुबान पे सरलता से चढ़ाती है। आसपास हमें चित्र में जो भी दिख रहा है वो भी हमें लिखना है। देखिए अब इसमें एक फुटबॉल खेल रहे हैं बच्चे। अब दो टीम आप देखोगे, अगर दो जने एक बॉल को कर रहे हैं, पैर मार रहे हैं, इसका मतलब ये दोनों विपरीत टीम है। ठीक है, ग्राउंड है, ठीक है, तो नई दिल्ली में खेले जा रहे हैं अंडर सेवनटीन। हम थोड़े से इसको किस चीज में पिरोएंगे भी, ऐसा नहीं कि हम डायरेक्ट लेके दो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, इस तरह से नहीं। अगर हम इसकी रूपरेखा अच्छी बनाएंगे तो हमें मार्क्स थोड़े अच्छे मिलेंगे। ठीक है, फुटबॉल विश्व कल के फुटबॉल मैच का एक दृश्य है, इसमें खिलाड़ियों का जोश देखते हुए बनता है। भारतीय खिलाड़ी गेंद को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और गोल करना चाहते हैं। अमेरिकी खिलाड़ी इस गोल को बचाने का हर संभव प्रयास करते हुए नजर आ रहे हैं। तो हम ये भी लिख सकते हैं कि ये एक फील्ड है, एक मैदान है। ठीक है, उसके बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ट्रेन के डिब्बे हैं और उनको क्रेन से उठाया जाता है, मतलब एक्सीडेंट हुआ है। ठीक है, यहाँ पे ये कुछ लोगों को बचाया जा रहा है, रेल की पटरी है, ठीक है, और एम्बुलेंस भी आई हुई है। इस तरह से पटरी पर पलटी रेलगाड़ी के डिब्बे क्रेन से उठाए जा रहे हैं, कुछ डिब्बे आसपास खड़े हुए हैं। पुलिस, ये चित्र दुर्घटनाग्रस्त रेलगाड़ी का है, पुलिसकर्मी ये देख रहे हैं। रेलगाड़ी के कई डब्बे पटरी से उतरे हुए हैं, कई डब्बे इतने पिचक गए हैं कि उन्हें काट कर यात्रियों को बाहर निकाला जा रहा है। पुलिस घायलों को अस्पताल पहुंचा रही है, क्रेन से डिब्बों को सीधा किया जा रहा है। आसपास खड़े हुए लोग बहुत ही ज्यादा परेशान और दुखी हैं, इस तरह से। ठीक है, नेक्स्ट है, हमने देखा है कि आ, खेत जोता जा रहा है, हल चल रहा है, ठीक है, गांव का वातावरण है। तो भारतीय किसान का चित्र है। किसान परिश्रम और सरलता की मूर्ति होता है। वे अपने कठोर परिश्रम से बंजर भूमि को भी हरा भरा कर देता है और किसान अनाज उगाकर दूसरों का पेट भरता है। परिश्रमी जीवन देखकर ही हमारे पूर्व प्रधानमंत्री ने ये बोला था, जय जवान जय किसान का नारा दिया था और इसमें बेल खेत जोत रहे हैं। तो इस तरह से हमने कुछ उदाहरण देखे कि हमें चित्र के माध्यम से अपने भावों और विचारों को कैसे अभिव्यक्त करना है, उसको वाक्य में पिरोना है। वो वाक्य बहुत ही सरल और स्पष्ट होंगे तभी लिखने में मजा आएगा और ज़्यादा कठिन लैंग्वेज का यूज हमें नहीं करना है। भाषा बहुत ही सरल होनी चाहिए, ठीक है, और चार पांच लाइन हमारे लिए बहुत है, बस चित्र से संबंधित होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हमारी मर्जी से कुछ भी लिख रहे हैं जो उसमें दिखाया भी नहीं जा रहा।
ठीक है। तो आसानी से बोले तो चित्र का वर्णन करना है बस हमको कि इसमें क्या दिखाया जा रहा है। अब हमने कुछ शब्दों का यूज अपने मन से भी करा कि अगर फुटबॉल खेल रहे हैं तो हम उसे अंडर 19 बोल देते हैं, या हम भारतीय और अमेरिकी शब्द का यूज कर लेंगे कि भारतीय कप्तान है या खिलाड़ी है और अमेरिकी खिलाड़ी है। ये शब्द अगर हम थोड़ा सा हम पिरो सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि हम यूज नहीं कर सकते, लेकिन हमें विषय के साथ ही चलना है। एक्स्ट्रा वर्डों का या शब्दों या वाक्यों का हमें बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करना है, ठीक है। तो आशा करती हूँ आपको ये चित्र वर्णन टॉपिक समझ में आया होगा। Thank you so much.